Good morning students, today we will learn symbol of vowel along with translations and how to pronounce. We also see positions when used with consonant. So let us start. Students, सभी मात्राओं को लगाने का तरीका अलग है. कुछ मात्राओं व्यांजरों के उपर लगती हैं, तो कुछ नीचे. कुछ व्यांजरों के आगे लगती हैं, तो कुछ उनके पीछे. तो आईए हम देखते हैं. C, वाविल, सिम्बल, and मात्रा. मात्रा कैसे हम लोग कहा लगाएंगे, वो आप लोग देखेंगे. O, O की इंगलिस क्या होगी? A, इसकी मात्रा नहीं होती है. आ, आ, ए, ए, इसकी मात्रा देखिए, कौ, कौ में आ की मात्रा जुड़ी है, तो इसको कैसे प्रणाउंस करेंगे? का, का, के, डबल, ए, इ, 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 इसकी मात्रा देखिए, ऐसे रहेगी. और इसको क्या पढ़ेंगे? कि, कि, और इसकी इंगलिस क्या होगी? के, आई, और इसको क्या पढ़ेंगे? कैसे पढ़ेंगे? देखिए, इ, इ, और इसकी इंगलिस क्या होगी? के, डबल, इ, मात्रा देखिए इसकी, और इसको कैसे प्रणाउंस करेंगे? की, की, और इसकी इंगलिस क्या होगी? के, डबल, इ, उ, इ, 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 इसकी मात्रा क्या होगी, कैसे लिखेंगे इसकी मात्रा, देखिए, यहाँ पे लाइन कीचेंगे, और इसकी मात्रा, like this, you will write, कु, कु, और इसकी इंग्लिस क्या होगी, के, यू, उ, लॉ, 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 लॉ की मात्रा कैसे होगी कु और इसकी इंग्लिस क्या होगी के डबल ओ री इंग्लिस क्या होगी और इसकी मात्रा कैसे लिखेंगे क्री इसकी स्पेलिंग क्या होगी के और आई कि मात्रा कैसे होगी और इंग्लिस क्या होगी और इंग्लिसётся ओए कि माट्रा कैसी होती है कै के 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 ओ की इंगलिस किया होगी हो आ मात्रा देखिये से लिखेंगे को However इसकी इंग्लीज क्या होगी के ओ और इसकी मात्रा कैसे होगी को इसको क्या पढ़ें को के ए यू अंग ए ए एन इसकी स्पेलिग क्या होगी ए एन अंग और इसको कैसे लिखेंगे सी काउं क्या पढ़ेंगे काउं के ए ए एन एन के उपर ये भी लगा रहेगा के ए एन काउं अह ए ए ए एच अह अह की मात्रा देखो लाइक दिस कह क्या होगी कह के ए ए ए ए एच